साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel online ITI Mantra में। आज की इस वीडियो में हम ITI first year engineering drawing का अगला चैप्टर करेंगे, चैप्टर नाइन, जिसका पहला टॉपिक है pictorial view या pictorial drawing. इस चैप्टर में तीन ही टॉपिक हैं, पहला है pictorial view और drawing, और दूसरा है ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, और third one is isometric projection, जिसको हम आइसोमेट्रिक व्यू भी कह सकते हैं और आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन भी कह सकते हैं। तो तीन ही टॉपिक हैं। आज की वीडियो में हम pictorial view और drawing को देखेंगे, pictorial view होता क्या है और ये कितने टाइप का होता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले pictorial view होता क्या है। जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट या वस्तु की DRAWING इस प्रकार बनाएं कि जो ऑब्जेक्ट उसके तीनों फेस, जो तीन फेस होते हैं वो, या हम कह सकते हैं उसकी तीनों विमाएं, तीनों डायमेंशन, तीनों डायमेंशन कौन सी कौन सी, उसकी लेंथ, उसकी ब्रेड्थ और उसकी हाइट, एक ही प्लेन, एक ही व्यू में नजर आए, एक ही व्यू में दिखाई दे, तो उस तरह की DRAWING को हम बोलते हैं pictorial drawing, या हिंदी में कह सकते हैं चित्रीय DRAWING. यानी जब हम किसी ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करते हैं तो उसमें तीन डायमेंशन होती हैं। कैसे, आपने मैथ में भी सुनी होंगी, तीन डायमेंशन होती हैं। ये एक्स एक्सिस होती है, ये वाई एक्सिस होती है, ये जेड एक्सिस होती है। तो जब हम DRAWING करते हैं तो अगर तीनों ही एक्सिस, तीनों ही उसकी विमाएं, तीनों ही डायमेंशन एक ही व्यू में दिखाई जाएं, तो उस तरह के व्यू को, उस तरह की DRAWING को हम बोलते हैं pictorial drawing. क्योंकि इसमें तीनों ही डायमेंशन एक साथ दिखाई जाती हैं, इसीलिए इस तरह की DRAWING को हम त्रिआयामी DRAWING भी कहते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं थ्री डायमेंशनल DRAWING, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है थ्री डी। आप कई बार आजकल जो मूवीज आती हैं उनके पोस्टर पर लिखा देखते होंगे कि थ्री डी मूवीज। वो थ्री डी मूवीज क्या होती हैं, उनमें तीनों ही एक्सिस काम करती हैं। जो आज तक आप फिल्में देखते आए थे उनमें क्या है, टू डी काम करती है, यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस काम करती थी। लेकिन जब आप थ्री डी मूवी देखने जाते हो तो आपको गोगल्स यानी कि चश्मा दिया जाता है। चश्मा पहनने के बाद जो उसकी तीसरी एक्सिस है, जेड एक्सिस, वो भी एक्टिव हो जाती है और आपको ऐसा प्रतीत होता है कि आप मूवी के अंदर हो। जब भी कोई सीन होता है यानी कोई मूवमेंट होती है, जैसे मान लिया पिक्चर के अंदर कोई ऐसे आपकी तरफ मूव करता है, तो आपको लगेगा कि आप कि वो बिल्कुल नज़दीक है, बिल्कुल पास है, क्योंकि उस टाइम पे ये जो जेड एक्सिस है ये एक्टिव होती है। तो इसलिए थ्री डी जो मूवीज होती है उसमें तीनों एक्सिस एक्टिव होती हैं। तो यहाँ DRAWING में भी जब हम ऐसी एक ऑब्जेक्ट बनाएं, ऐसी वस्तु बनाएं जिसमें उसके तीनों फेस या तीनों उसकी जो विमाएं हैं, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट एक साथ दिखाई दे, तो उसको बोलते हैं हम pictorial view या चित्रीय DRAWING. इस DRAWING से हम वस्तु का जो शेप एंड साइज है उसका अंदाज़ा आसानी से लगा सकते हैं। कैसे, देखिए एग्जाम्पल देखिए, ये आपके सामने एक चित्र है, pictorial view इसमें दिखाया गया है। एक मकान है, आप इसको झोपड़ी भी कह सकते हैं। तो ये perspective view है, ये आइसोमेट्रिक व्यू है और ये oblique view है। ये तीनों ही पिक्टोरियल की टाइप हैं, सिर्फ इनमें एंगल का डिफरेंस होता है। तो आप चित्र में देखने के बाद ही आप इसके जो रियलिटी है इसकी, इसकी शेप और साइज के बारे में आप एकदम से एक्यूरेट अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी लंबाई ज़्यादा है, चौड़ाई ज़्यादा है, इसकी खिड़की कहाँ है, इसका दरवाज़ा कहाँ है। तो आप पिक्चर में देख के इसकी एक्चुअल जो शेप एंड साइज है उसका पता लगा सकते हैं। तो pictorial view ऐसा होता है।
दूसरी बात है, इस DRAWING को बिना फॉर्मल टेक्निकल ट्रेनिंग के भी समझा जा सकता है। हाँ, जैसे कि ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन या ऑर्थोग्राफिक व्यू आगे हम पढ़ेंगे जब, उसको समझने के लिए, उसको बनाने के लिए आपको टेक्निकल ट्रेनिंग की जरूरत होती है, लेकिन इसमें आपको किसी भी फॉर्मल टेक्निकल ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती। इसमें कोई भी आम आदमी देख के बता सकता है कि ये चित्र किसका है, घर का है, झोपड़ी का, वो अंदाजा लगा सकता है इसका। तो इसके लिए आपको फॉर्मल ट्रेनिंग की जरूरत भी नहीं पड़ती। नेक्स्ट है, DRAWING में मुख्य रूप से ऑर्थोग्राफिक व्यू का ही प्रयोग किया जाता है। यस, ऑर्थोग्राफिक जो व्यू है बहुत इंपॉर्टेंट व्यू है, आगे आएगा, इसके कई चैप्टर हैं और एक क्वेश्चन 30 या 25 नंबर का हर एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, इसको आगे करेंगे। तो DRAWING में मुख्य तौर पर ऑर्थोग्राफिक व्यू ही यूज करते हैं, पिक्टोरियल नहीं करते। पिक्टोरियल का प्रयोग कहाँ किया जाता है? जब भी आपको किसी ऑब्जेक्ट या जो आपकी वस्तु है जिसका आपने चित्र बनाना है उसका कोई स्पेशल फीचर दिखाना है, वो जो स्पेशल फीचर ऑर्थोग्राफिक व्यू में दिखाई नहीं दे रहा है, तो उस स्पेशल फीचर को दिखाने के लिए आप उसके ऑर्थोग्राफिक व्यू के साथ पिक्टोरियल जो DRAWING है उसका प्रयोग भी कर सकते हैं। इसीलिए आपको ऑर्थोग्राफिक को पिक्टोरियल में और पिक्टोरियल को ऑर्थोग्राफिक में कन्वर्ट करना आना चाहिए। तो यह जो अगले टॉपिक आएंगे उसमें हम देखेंगे कि कैसे पिक्टोरियल को ऑर्थोग्राफिक में कन्वर्ट किया जाता है और ऑर्थोग्राफिक को ही हम DRAWING में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। तो ये था हमारा pictorial view या pictorial drawing. नेक्स्ट है इसके टाइप कितने होंगे। तो types of pictorial view, जो pictorial drawing है या pictorial view है उसको निम्न तीन प्रकार से बांटा जा सकता है। First one is axonometric drawing, second is oblique drawing और थर्ड इज perspective drawing. तो इन तीनों के बारे में भी हम थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं। हालांकि ये तीनों इत-, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्सोनोमेट्रिक एक टाइप आएगी, आइसोमेट्रिक, इसी का प्रयोग हम ज़्यादा करते हैं तो वो भी पढ़ेंगे, लेकिन एक बार तीनों का ओवरव्यू देख लेते हैं, तीनों DRAWING होती कैसी हैं। तो शुरू करते हैं axonometric drawing से। Axonometric drawing में एक ऑब्जेक्ट या वस्तु को इस प्रकार बनाया जाता है कि जो ऑब्जेक्ट है, वस्तु है, उसके जो तीनों प्रिंसिपल फेस हैं एक ही व्यू में रिप्रेजेंट किए जा सकें, और ये जो प्रिंसिपल फेस हैं एक दूसरे के साथ कितना कोण बनाते हैं, कितना एंगल बनाते हैं, इस आधार पर इस axonometric drawing को भी आगे तीन भागों में बांटा गया है। कौन से कौन सी? ट्राइमेट्रिक, डाइमेट्रिक और आइसोमेट्रिक। तो जो आपकी एक्सोनोमेट्रिक है उसको भी आगे तीन टाइप में बांटा जाता है। उसके एंगल के आधार पर तीन फेस होते हैं, ये आपके तीन फेस हैं, अभी हमने बात करी थी, तो ये तीन फेस हैं। तो ये तीनों फेस एक दूसरे के साथ कितना कोण बनाते हैं उसके आधार पर इसको तीन टाइप में बांटा गया है। पिक्चर के द्वारा इसको समझते हैं। आपके पास ये तीनों टाइप हैं, कौन सी कौन सी हैं? ट्राइमेट्रिक। ट्राइमेट्रिक में क्या होता है, आपके सामने जो चित्र है इसमें क्यूब दिखाया गया है और क्यूब को सेम क्यूब है, उसको एक बारी ट्राइमेट्रिक में बनाया गया है, एक बारी डाइमेट्रिक में और एक बारी आइसोमेट्रिक में। डिफरेंस क्या आएगा, जो यहाँ पर फेस है या तीनों एक्सिस हैं, इनके बीच में जो एंगल होता है उसके आधार पर यहाँ तीन एंगल है, एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। अगर ये तीनों एंगल एक बी एक दूसरे के बराबर नहीं है, यानी angle B not equal to B not equal to C, यानी तीनों एंगल क्या है, डिफरेंट है, अलग अलग है, तो उस तरह के व्यू को हम कहेंगे ट्राइमेट्रिक व्यू।
अगर इन तीनों एंगल में से कोई भी दो एंगल बराबर हैं तो उसको बोलेंगे डायमेट्रिक व्यू। डाई, डाई का मतलब हमेशा दो से होता है, तो डाई का मतलब है दो। तो यहाँ पर दो एंगल, जैसे अगर एंगल ए बराबर है एंगल सी हो जाए और नॉट इक्वल टू बी, यानी ए और सी एंगल बराबर है, बी एंगल बराबर नहीं है। और अगर दो एंगल बराबर हैं तो दो इसकी जो एक्सिस हैं वो भी क्या होंगी, बराबर होंगी। इसी प्रकार अगर ये तीनों angle, angle A, angle B और एंगल सी तीनों के तीनों बराबर हैं तो उस तरह के व्यू को बोला जाता है आइसोमेट्रिक व्यू। तो तीनों ही टाइप किसकी हैं, एक्सोनोमेट्रिक की। केवल अंतर क्या है इनके एंगल का बनाने का। अगर एंगल तीनों अलग अलग हैं तो उसको बोलते हैं ट्राइमेट्रिक, और एंगल अगर तीनों अलग अलग हैं तो इनकी जो एक्सिस की लेंथ होगी वो भी क्या होगी, अलग अलग होगी। तो इसको बनाने के लिए जो स्केल है वो स्केल भी कितने चाहिए हमें, तीन अलग अलग स्केल चाहिए, तीनों एक्सिस के लिए अलग अलग स्केल ड्रॉ किए जाएंगे। स्केल पर भी बात करेंगे हम आगे चल के कि कैसे स्केल ड्रॉ किया जाता है। यहाँ पर अगर दो एंगल सेम है और एक एंगल डिफरेंट है तो इसको डायमेट्रिक को बनाने के लिए हमें दो तरह के स्केल चाहिए। एक जो स्केल दोनों जो एंगल बराबर है उसकी एक्सिस को बनाने के लिए, और दूसरा जो स्केल जिसका एंगल बराबर नहीं है उसकी एक्सिस को बनाने के लिए। तो यहाँ पर दो स्केल की जरूरत पड़ेगी। थर्ड वन है आइसोमेट्रिक। आइसोमेट्रिक में जो तीनों एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो इसको बनाने के लिए भी एक ही स्केल की जरूरत पड़ेगी क्योंकि तीनों एक्सिस भी क्या होंगी, बराबर होगी। इसीलिए इसमें जो आपका पिक्टोरियल है इसमें आइसोमेट्रिक व्यू सबसे आसान होता है, इसका प्रयोग ही सबसे ज्यादा DRAWING में किया जाता है। तो अगर तीनों एंगल बराबर होंगे, पूरा कंप्लीट एंगल कितना होता है 360 डिग्री का। अगर तीनों एंगल बराबर हो जाएंगे क्या हो जाएगा 120 डिग्री का, ये 120 डिग्री का और ये भी 120 डिग्री का। तो ये है आइसोमेट्रिक व्यू और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर जो एंगल ये बनता है ये कितना बनता है 30-30 डिग्री का। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछ, पूछते हैं कि हॉरिजॉन्टल के साथ जो आइसोमेट्रिक व्यू में कितना कोण बनता है, वो बनता है 30 डिग्री का। अगर पूछा जाए तीनों एक्सिस एक दूसरे के साथ कोण कितना बनाती हैं आइसोमेट्रिक में, तो जो आंसर होगा वो क्या होगा 120 डिग्री। आप इसको एक डायग्राम से और देख सकते हो। ये तीनों अलग अलग तरह के व्यू हैं। पहला है आइसोमेट्रिक, आपको पता तीनों एंगल बराबर होंगे, तीनों एंगल बराबर है तो कितने कितने डिग्री के हो जाएंगे 120 डिग्री, 120 डिग्री और 120 डिग्री। यहाँ पर है डायमेट्रिक है, यहाँ पर दो एंगल बराबर होंगे तो हम कह सकते हैं एंगल ये और एंगल ये क्या है बराबर है, दोनों कितने हैं 105 डिग्री, 105 डिग्री। जो थर्ड एंगल है वो अलग है 150 डिग्री। ये है ट्राइमेट्रिक व्यू, इसमें कोई भी एंगल बराबर नहीं होता। जैसे ये एंगल कितना 105 डिग्री, ये एंगल कितना 125 डिग्री और ये एंगल कितना है 130 डिग्री। तो एक्सोनोमेट्रिक में ये एंगल क्या होंगे इस आधार पर इनको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया, तीन तरीके से इसमें डिवाइड किया गया है। तो इन तीनों में सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है आइसोमेट्रिक व्यू। और आइसोमेट्रिक व्यू में तीनों फेस एक दूसरे के साथ कितने कोण बनाते हैं 120 डिग्री का, और तीनों क्या होते हैं बराबर होते हैं। अगर हॉरिजॉन्टल के साथ बात करें तो हॉरिजॉन्टल के साथ जो कोण बना जाता है वो बनाते हैं 30 डिग्री का। नेक्स्ट टाइप देखते हैं।
नेक्स्ट है Oblique Drawing. इसका प्रयोग हम DRAWING में बहुत कम करते हैं, लेकिन देख लेते हैं Oblique Drawing होती क्या है। Oblique Drawing बनाने के लिए हमेशा दो एक्सिस एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर रखी जाती हैं। तीन एक्सिस हैं, दो एक्सिस को क्या करेंगे हम एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर रखेंगे, और जो तीसरी एक्सिस है जिसको रिसाइडिंग एक्सिस भी कहा जाता है उसको हम अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी एक कोण पर हॉरिजॉन्टल के साथ झुका देंगे। वो कोण क्या हो सकता है, 30 डिग्री का हो सकता है, 45 डिग्री का हो सकता है, 60 डिग्री का हो सकता है। यानी यहाँ पर तीन एक्सिस में से दो एक्सिस एक दूसरे के साथ क्या होंगी, परपेंडिकुलर होंगी। परपेंडिकुलर का मतलब एक दूसरे के साथ कितना डिग्री का कोण बनाएंगे, 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। लेकिन जो तीसरी एक्सिस है जिसको हम रिसाइडिंग एक्सिस भी कहते हैं, वो 90 डिग्री के अलावा कोई भी कोण बना सकती है, जैसे 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री। और मोस्टली हम 45 डिग्री का ही प्रयोग ज़्यादा करते हैं। और अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि Oblique Drawing में कितना डिग्री का कोण बनाते हैं तो हम कह सकते हैं 45 डिग्री का, अगर ऑप्शन में 30 और 60 नहीं है तो। इसको हम डायग्राम से समझते हैं। ये वही क्यूब है, क्यूब का डायग्राम है। आप देख सकते हो यहाँ पर तीन एक्सिस हैं, एक एक्सिस ये है, वाई एक्सिस एक ये है, एक्स एक्सिस, और ये हमारी जेड एक्सिस, इसको ऐसे कह सकते हैं। और ये एक्सिस को हम बोलते हैं रिसाइडिंग, क्योंकि ये एक्सिस और ये एक्सिस क्या है, एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री का कोण बनाते हैं। लेकिन जो ये एक्सिस है ये कितने डिग्री का कोण बना रही है यहाँ पर, 45 डिग्री का, तो इसको हम बोलेंगे ओब्लिक प्रोजेक्शन। Oblique प्रोजेक्शन में जो ऑब्जेक्ट की ट्रू शेप एंड साइज है वो कहाँ से पता लगती है, फ्रंट व्यू से, क्योंकि यहाँ पर 45 डिग्री का है तो ये साइड एक्चुअल जो इसका साइज है उस एक्चुअल साइज को शो नहीं करेगी। अगर आपको इस ऑब्जेक्ट की एक्चुअल शेप और साइज पता करनी है तो आप कहाँ से पता लगेगी, इसके फ्रंट व्यू से पता लगेगी, क्योंकि फ्रंट व्यू एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का कोण बनाता है, तो इसकी एक्चुअल जो शेप है इसकी हमेशा फ्रंट व्यू से ही पता लग सकती है। तो oblique view में अलग अलग कोण हो सकते हैं, इस डायग्राम से आप देख सकते हो। इसका हमने चित्र बनाना है। Oblique view में सेम डायग्राम बनाया गया है। हम 30 डिग्री का कोण भी प्रयोग कर सकते हैं, 60 डिग्री का प्रयोग कर सकते हैं, 45 डिग्री का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन आप देख रहे हो कि यहाँ पर जो दो एक्सिस हैं ये हमेशा एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती हैं। यहाँ भी देख सकते हो और यहाँ भी देख सकते हो, लेकिन जो डिफरेंस है वो सिर्फ तीसरी एक्सिस में है, जिसको हम रिसाइडिंग एक्सिस बोलते हैं। अगर रिसाइडिंग एक्सिस 90 डिग्री के अलावा कोई भी कोण बनाती है 30, 60 या 45 का, तो उसको हम बोलेंगे Oblique Drawing या oblique view. लास्ट टाइप है नेक्स्ट जो करेंगे वो है Perspective Drawing या perspective view. Perspective drawing जो होती है, perspective drawing is the most realistic form of the pictorial drawing. Yes, ये सबसे रियलिस्टिक है, बिल्कुल एक्यूरेट है। क्यों? क्योंकि जो Perspective Drawing में हम लगभग वही बनाते हैं जो व्यू आंख या कैमरे के द्वारा दिखाई देता है। जैसे उसमें पर्सपेक्टिव में करते क्या हैं, उस ऑब्जेक्ट को उसी प्रकार बना जाता है जैसे आप एक चित्र लेते हो कैमरे से या आंख से आपको सामने जो कुछ भी दिखाई दे रहा है सेम उसी तरीके से हमें इसमें पर्सपेक्टिव में बना दिया जाता है। तो इसलिए इसको हम बोलते हैं रियलिस्टिक फॉर्म, सबसे रियल है।
Perspective drawing mostly use to show the real view. Real view दिखाने के लिए हम इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग करते हैं, जैसे कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में जो भवन निर्माण के कार्य हैं उसमें सबसे ज़्यादा Perspective Drawing का ही प्रयोग किया जाता है। DRAWING में हम जो Engineering Drawing है उसमें हम इसका कम करते हैं। तो आप इसके भी डायग्राम देख सकते हो, ये पर्सपेक्टिव है। आइसोमेट्रिक अभी हम समझ चुके हैं, तीस तीस डिग्री का बनाया जाता है यहाँ पर कोण हॉरिजॉन्टल के साथ। ओब्लिक की बात करें थे यहाँ पर कितना है पैंतालीस डिग्री का, दो एक्सिस एक दूसरे के साथ नब्बे डिग्री और एक एक्सिस पैंतालीस डिग्री का। अगर इसी डायग्राम को हम पर्सपेक्टिव में बनाते हैं तो इस प्रकार से बनेगा। पर्सपेक्टिव में आप देख रहे हो जो एकदम जो रियल चीज़ दिखती है वो बनाई जाएगी। आप यहाँ मान सकते हो क्या है, आई है, यानी यहाँ पर क्या है ऑब्जर्वर है जो इसको देख रहा है। इधर से देखोगे तो इसका व्यू ऐसे दिखाई देगा, अगर ऑब्जर्वर इस साइड होगा तो इसका व्यू इस प्रकार दिखाई देगा। यानी जो इसकी रियलिस्टिक फॉर्म है, जो इसकी एक्चुअल फॉर्म है, वो भी डिपेंड करती है ऑब्जर्वर पे, आप किस एंगल पे उसको देख रहे हो उस पर डिपेंड करती है, ऑब्जर्वर की पोजीशन कहाँ है, वो कितनी दूरी पर है, इन सब पे डिपेंड करता है वो कैसा दिखाई देगा। तो ये रियलिस्टिक फॉर्म है। और एग्जाम्पल देख सकते हो, ये रेलवे लाइन है, साथ में ये आपको देख सकते हो बिजली के तार हैं और पोल्स खड़े हैं। तो इस प्रकार से आप जो रियल में हमें पिक्चर दिखाई देती है पर्सपेक्टिव में हम वही बनाते हैं। ये बिल्डिंग का देख सकते हो नक्शा, यहाँ एक सड़क इधर है, एक सड़क इधर है, दोनों साइड क्या हमारी बिल्डिंग्स हैं। और बिल्डिंग का जो व्यू है हम इधर से देख रहे हैं, जो आपका ऑब्जर्वर बिल्कुल फ्रंट में है, तो आप देखोगे जैसे जैसे आपकी नज़र दूर जाएगी तो बिल्डिंग्स का साइज क्या होता रहेगा, छोटा होता रहेगा, इधर भी क्या होता रहेगा, छोटा होता रहेगा। तो ये जो सबसे रियलिस्टिक फॉर्म है पर्सपेक्टिव। तो ये था हमारा आज का टॉपिक pictorial view या pictorial drawing कह सकते हैं हम इसको। हमने उसके तीनों टाइप देख लिए और इन तीनों टाइपों में से जो भी आपने पढ़ी है, Engineering Drawing में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है आइसोमेट्रिक व्यू का, उसको हम आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो आज के इस टॉपिक में सिर्फ इतना ही है और ज़्यादा इतना इसमें कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। एक दो चित्र है जो आप बना के अपने टीचर को दिखा सकते हैं। तो देखते हैं इस टॉपिक में से DRAWING फाइल में कौन सा चित्र आपने बनाना। आइए चलते हैं DRAWING फाइल पर। तो ये है DRAWING Sheet जो आपने pictorial view और DRAWING में बनानी है। हर बार की तरह सबसे पहले आउटलाइन लगानी है और मैं हर वीडियो में ज़रूर बताता हूँ कि आउटलाइन लगाओ एक सेंटीमीटर की, यानी कि दस मिलीमीटर की। दो निशान लगाया करो, एक इधर एक इधर, तब लाइन आपकी सीधी आएगी। मैं देखता हूँ कुछ बच्चों की आड़ी तिरछी लाइनें आती हैं, लेकिन ये बिल्कुल सीधी लाइनें होनी चाहिए। उसके बाद आपने टॉपिक लिखना है pictorial view और DRAWING। आज का टॉपिक ये है। आपको पता है pictorial view के तीन टाइप हैं, एक्सोनोमेट्रिक, ओब्लिक और पर्सपेक्टिव। तो सबसे पहले axonometric view करेंगे। उसके आगे तीन टाइप थे, आइसोमेट्रिक व्यू, डायमेट्रिक व्यू और ट्राइमेट्रिक व्यू। तो तीनों का आपने एक एक चित्र बना देना है।
जैसा कि आपको पता है आइसोमेट्रिक व्यू में तीनों एंगल बराबर होते हैं, तो यहाँ से एक लाइन ऐसे खींच के यहाँ पर आपने 120 डिग्री का और 120 डिग्री का दो एंगल बनाकर ऐसे लाइनें खींचनी है। और ध्यान ये रखना है ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन क्या एक दूसरे के पैरेलल हैं, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल हैं, ये, ये और ये एक दूसरे के पैरेलल हैं। जो ये एंगल यहाँ बनेगा हॉरिजॉन्टल के साथ, ये बनेगा 30 डिग्री का, और ये आपस में जो फेस एंगल है वो 120 डिग्री, 120 डिग्री और 120 डिग्री, तीनों एंगल बराबर है। आप यहाँ लिख दोगे थ्री एंगल्स आर इक्वल. दूसरा जो डायग्राम है डायमेट्रिक व्यू, इसमें दो एंगल बराबर होंगे। इसमें भी एक लाइन ऐसे खींचकर यहाँ इस बिंदु से डी या प्रोटेक्टर की मदद से 105 डिग्री का कोण इधर बनाओगे, 105 डिग्री का कोण इधर बनाओगे, निशान लगाने के बाद एक लाइन ये खींच लोगे, एक लाइन ये खींच लोगे, तो इस प्रकार आपके पास तीन लाइनें आ जाएंगी। इसके बाद ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल बनानी है, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल बनानी है और बराबर भी बनानी है। इसी प्रकार ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल और बराबर बनानी है, तो इस प्रकार आपकी ये फिगर बन जाएगी। थर्ड जो टाइप थी वो है ट्राइमेट्रिक व्यू। इसमें एक भी एंगल बराबर नहीं होता, तो लिख दोगे नो एंगल्स आर इक्वल. तो इसमें भी आप पहले एक लाइन खींचोगे ऐसे, इस बिंदु से प्रोटेक्टर की मदद से आप 125 डिग्री का कोण बनाओगे, इधर 130 डिग्री का बनाओगे, ये लाइन खींच लोगे, एक ये लाइन खींच लोगे। तीन लाइनें आने के बाद तीनों डायरेक्शन में, उसके बाद आपने ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल और बराबर रखनी है, ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल और बराबर रखनी है। इसी प्रकार ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल और बराबर रखनी है। तो इस प्रकार क्यूब के तीनों ही टाइप के व्यू बन जाएंगे, आइसोमेट्रिक, डायमेट्रिक और ट्राइमेट्रिक। ठीक है, तो आप इसका एक शीट ये बनाओगे, इस शीट का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपने एक शीट ये बनानी है। इसके बाद पिक्टोरियल के दो टाइप और हैं, वो नेक्स्ट पेज पर बनाओगे। तो इसमें भी क्या है, सबसे पहले आउटलाइन लगाओगे, शीट को दो बराबर भागों में बांटोगे, एक साइड लिखोगे oblique view और perspective view. ये बहुत ही साफ और सुंदर लिखा करो और जो अक्षर है उनकी बनावट पर ध्यान दिया करो। तो oblique view आपको पता है, दो जो एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती हैं और जो तीसरी एक्सिस है जिसको रिसाइडिंग एक्सिस भी बोलते हैं, यहाँ लिख भी सकते हो रिसाइडिंग एक्सिस, ये 45 डिग्री, 30 डिग्री या 60 डिग्री हो सकती है। तो, तो हमने 45 डिग्री पर ये बनाया है oblique view एक क्यूब का। तो आप भी ऐसे बना दोगे। सबसे पहले आपने ये फ्रंट का चित्र तैयार करना है, जो भी आपने इसकी डायमेंशन लेनी है। इसके बाद ये लाइन जो है, जो मेन लाइन उसे थोड़ी छोटी आएगी। इसके बाद ये सारी लाइनें 1 2 3 एक दूसरे के पैरेलल, ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल, इसी प्रकार ये, ये और ये एक दूसरे के पैरेलल। तो इस प्रकार oblique view बना दोगे आप। लास्ट वन है प्रोस्पेक्टिव व्यू। प्रोस्पेक्टिव व्यू में सबसे पहले जो हमने ये बनाया है चित्र, आप इसके अलावा भी और भी कुछ भी बना सकते हो। हमने एक सीढ़ी बनाई है, तो सीढ़ियों में आपको पता है अगर इधर से देखोगे तो ये एल शेप दिखाई देगी। एल शेप बनाने के बाद यहाँ पर ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर आपका इससे दूर भी हो सकता है, तो एक बिंदु ले लोगे जहाँ आपने ऑब्जर्वर को लेना है। इसके बाद आपने इस एल शेप से ऐसे लाइनें खींचनी है जो ऑब्जर्वर की इसको आप आँख मान सकते हो, ऑब्जर्वर की आँख से जाके मिलेंगे, ऑब्जर्वर के पॉइंट पे जाके मिलेंगे। ये लाइनें खींचने के बाद जितनी भी बड़ी आप सीढ़ी बनाना चाहते हो वहाँ उतनी ही दूरी पर एक लाइन इसकी बिल्कुल सीध में ऐसे यहाँ खींचोगे, फिर ये ऐसे परपेंडिकुलर, फिर ये हॉरिजॉन्टल, ये परपेंडिकुलर। इसके बाद इन लाइनों को ऐसे मिला दोगे तो आप देख सकते हो ये क्या बन जाएगा, एक रियलिस्टिक व्यू है सीढ़ियों का। अगर आप उस साइड से देखोगे तो ये आपको ऐसे दिखाई देगी। तो आपने ये perspective view का ऐसा बनाना है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट लेके बना सकते हो। तो इस टॉपिक में से जो pictorial view था, आपने ये दो DRAWING तैयार करनी है, तीनों टाइप के एक एक चित्र बनाकर आपने दिखाने हैं। तो आज का इस टॉपिक में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को pictorial view अच्छी तरह समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दूसरे साथियों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। और जो बच्चा इस चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो भी आपको समय से मिलती रहे। आप सभी का धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।